आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और BIOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में यहाँ पे बोला गया है कि नीचे जो हमारे पास स्टेटमेंट्स हैं हमें उन्हें कंसिडर करना है। तो सबसे पहला स्टेटमेंट है, if the water potential of the solution surrounding the cell is too high the cell shrinks. फिर हमारे पास B, if the water potential of the solution surrounding the cell is too low the cell swells and burst. फिर है it is important to maintain a constant water potential inside the animal body. फिर है in animals water potential far exceeds the solute potential. हमें बताना है कि कौन से correct हैं या कौन सा एक correct है। ठीक है, कैसे भी हो सकता है ये। तो सबसे पहले बात करते हैं पहले स्टेटमेंट की। तो जो हमारे पास water potential गिवन है उसमें बोल रहे हैं कि water potential इतना हाई है कि जो सेल है वो श्रिंक हो जाएगा। सेल हमारे पास प्रेजेंट है और अगर हम बात करें osmosis की तो सबसे पहले osmosis को डिफाइन करेंगे कि osmosis होता क्या है। ठीक, ये एक टाइप का क्या है, मूवमेंट है। ठीक है, और ये मूवमेंट किसका होता है, सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल का। ठीक, और ये कैसे मूव करता है, सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल जो हैं कैसे मूव करेंगे, ये मूव करेंगे हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ। ठीक है, जहाँ पे ज़्यादा सॉल्वेंट है वहाँ से मूव करेंगे, जहाँ पे कम सॉल्वेंट है उसकी तरफ। अगर सॉल्यूट के टर्म्स में हम बात करें, सॉल्यूट के टर्म्स में, तो लो सॉल्यूट से हाई सॉल्यूट की तरफ। अब अगर हम वापस आ जाएं हमारी डेफिनेशन पे, तो osmosis is a movement of solvent molecules from high concentration to low concentration. ठीक है, सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल्स की हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन पे सॉल्वेंट की तरफ में बात करेंगे और सॉल्यूट के टर्म्स में इसका उल्टा हो जाएगा। नाउ सेल जो है वो तभी श्रिंक होगा जब वहाँ पे, जब सेल के अंदर पानी कम है, ठीक है, मतलब water potential जो है वो लेस है और बाहर है पानी ज़्यादा। ठीक है, तो बाहर अगर पानी ज़्यादा है तो पानी अंदर चला जाएगा और अगर बाहर पानी कम है तो सेल से बाहर आ जाएगा। तो श्रिंक की प्रॉपर्टी क्या होगी कि जो बाहर अंदर पानी है हमारे सेल के वो आ जाएगा बाहर। ऐसा कब होगा? ऐसा तब होगा जब water potential हो जाएगा कम, ठीक है, सेल हो जाएगा श्रिंक। तो water potential should be too low for making the cell shrink, इसलिए ये ऑप्शन गलत है।
नाउ इसी का जस्ट उल्टा गिवन है यहाँ पे कि लो में यहाँ पे स्वेल कर दिया है तो यहाँ पे होना चाहिए हाई, तभी जाके स्वेल होगा, ठीक है। मतलब समझिए इस चीज़ को कि आपके पास एक सेल है, यहाँ पे पानी का कंसंट्रेशन है ज़्यादा, ठीक है, ए में पानी का कंसंट्रेशन है ज़्यादा, तो सेल कैसे बिहेव करेगा? अब ज़्यादा कंसंट्रेशन है तो वो सेल के अंदर चला जाएगा बैलेंस बनाने के लिए, और जब ये बैलेंस बनाएगा यहाँ पे तो इक्वल करेगा, तो सेल क्या हो जाएगा, ये कर जाएगा स्वेल, ठीक है। तो यहाँ पे होना चाहिए इसलिए हाई। नेक्स्ट हम बात करते हैं that it is important to maintain a constant water potential inside the animal body. तो बिल्कुल बात सही है, कांस्टेंट पोटेंशियल बनाने के लिए ही तो मूव करा है। अच्छा, एक चीज़ और रह गई यहाँ पे, यहाँ पे एक स्पेसिफिक चीज़ होती है जिसे कहते हैं सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, ठीक। और सेमी परमिएबल सही चीज़ न बोल के हमें कहना चाहिए सिलेक्टिवली परमिएबल, ठीक। सेमी परमिएबल तो होती है कि एक साइज के बाद उसमें मॉलिक्यूल्स ट्रांसफ़र नहीं होते। सिलेक्टिवली परमिएबल होती है जहाँ पे एक ही टाइप के जाएंगे, मतलब कुछ टाइप के ही मॉलिक्यूल ट्रांसफ़र हो सकते हैं, ठीक है। तो ये बात बिल्कुल सही है यहाँ पे कि कांस्टेंट वाटर पोटेंशियल मेंटेन करनी है। फिर नेक्स्ट है यहाँ पे एनिमल सेल में वाटर पोटेंशियल एक्सीड करती है solute potential से, तो बिल्कुल गलत है ये चीज़। सॉल्वेंट की पोटेंशियल हमेशा ज़्यादा होगी सॉल्यूट की पोटेंशियल से एनिमल सेल के अंदर, ठीक। तो हमारा जो ऑप्शन सही है वो है only three. Now B option सही हो जाता है क्योंकि थ्री के अलावा और कोई भी स्टेटमेंट यहाँ पे correct नहीं है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।